Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. Guys, इस वीडियो के अंदर Reliance Communications Ltd के ऊपर आप लोगों का हौसला बनाने के लिए फिर से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Reliance Communications Ltd में। गाइस, यहाँ पे अगर आपको देखें तो इसके अंदर काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में volume ट्रेड हो रहा है। लास्ट के हम लोग कई दिनों से देख रहे हैं कि इसका जो पाइवोटेड पॉइंट है वो 1.48 या 1.50 के आसपास बना हुआ है। ज़्यादा वहाँ से ऊपर नहीं जा रहा है और ज़्यादा वहाँ से नीचे भी नहीं आ रहा है। एक तरीके से हम देखें तो सेंटर्ड पॉइंट हो चुका है एक तरीके से 1.58, 1.50 के आसपास का अमाउंट। हालांकि टेक्निकल्स में 1.48 दिखा रहा है इसका पाइवोटेड पॉइंट। अब अगर हम देखें तो आज के दिन यानी ट्यूसडे को टेंथ नवंबर 2020 को बारह बज के चौंतीस मिनट के टाइम तक टोटल जो volume ट्रेड हुआ है NSE के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे six lakh six, sixty two lakh thirty four thousand seven hundred ninety five. आप सोच सकते हैं इतना ह्यूज क्वांटिटी में volume ट्रेड हो रहा है। सिर्फ आज ही ऐसा नहीं हुआ है, कल के दिन भी इसी तरीके से high amount of volume trade हुआ। यहाँ पे इतनी सारी क्वांटिटीज़ बाई हो रही हैं तो यहाँ पे कोई ना कोई खेल पीछे चल रही है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे ह्यूज क्वांटिटी में बाइंग हो रही है। आपको NSE के अलावा BSE के भी ऊपर दिखा देता हूँ, वहाँ से भी आपको तसल्ली हो जाएगी। आप BSE पे देखें तो forty lakh eighty nine thousand three hundred twenty, सोच सकते हैं इतनी ह्यूज क्वांटिटी में बाइंग चल रही है। आप देखें यहाँ पे forty lakh eighty nine thousand three hundred twenty. अभी NSE के ऊपर ट्रेडिंग की अगर हम बात करें तो करंटली ये 1.50, 1.45 से 1.50 के बीच में अभी ये फ्लक्चुएट हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ग्राफ से भी ये चीज़ मेंशन कर देता हूँ, दिखा देता हूँ। आप देखें यहाँ पे ग्राफ में तो 1.50 से 1.45 के बीच में, फिर 1.45 से 1.40 के बीच में भी ट्रेड हुआ है, फिर उसके बाद यहाँ पे अपर सर्किट लग गया। लास्ट के पाँच दिन का हम लोग ग्राफ देखें तो एक इसी के बीच में ऊपर नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे 1.40, 1.48 या 1.50 के आसपास का जो अमाउंट है, प्राइस है, वो इसका सेंटर्ड पॉइंट बना हुआ है। अगर आप देखें तो आज के दिन का लोअर सर्किट 1.40 का लगा था NSE पे और 1.50 का अपर सर्किट लगा था, जो कि दोनों हिट हो चुका है। 414.83 करोड़ की मार्केट कैप है और 1.50 यानी 0.05 पैसे ऊपर यानी 3.45% ऊपर अभी ट्रेड हो रहा है। लास्ट क्लोजिंग प्राइस NSE के ऊपर 1.45 की थी। BSE के ऊपर अगर आप अभी करंटली देखें तो बारह बज के छत्तीस मिनट पे छियालीस परसेंट क्वांटिटीज़ बाइंग के लिए लगी हुई हैं और 54% क्वांटिटीज़ सेलिंग के लिए लगी हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि बायर्स टकराने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं, सेलर्स तो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि उनको क्या करना चाहिए, तो वो बिल्कुल पैनिक में, कुछ लोग पैनिक में भी हैं, कुछ लोग प्रॉफिट में हैं तो अपना सेल ऑफ कर रहे हैं। लेकिन बायर्स कम नहीं यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, कई दिनों से बायर्स बिल्कुल बराबर से लड़ाई कर रहे हैं। आप मार्केट डेप्थ में आपको लेके चलता हूँ, वहाँ से आपको दिखा देता हूँ। मार्केट डेप्थ में देखें तो seven lakh sixty one thousand nine hundred fifteen quantities buying और इतनी क्वांटिटीज़ का बाइंग ऑर्डर है, वहीं eight lakh ninety four thousand nine hundred seven quantities का सेलिंग ऑर्डर है। तो यहाँ पे पीछे कोई ना कोई खेल चल रही है, तो इस खेल को हम लोगों को पता नहीं चलने दिया जा रहा है। तो अभी कोई किसी तरीके की मार्केट में अपडेट नहीं आई है, ना तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ अपडेट है, ना तो एनसीएलटी की तरफ से, ना तो किसी चाइनीज़ बैंक से रिलेटेड कोई अपडेट है। अभी सब कुछ साइलेंट मोड में पड़ा हुआ है और धीरे धीरे देख रहे हैं अंदर अंदर ये काम हो रहा है। इतनी ह्यूज क्वांटिटी में बाइंग चल रही है। आप NSE के ऊपर देखें, BSE के ऊपर देखें, दोनों केस में इतनी सारी quantity sixty two lakh fifty six thousand seven hundred thirty five और बारह बजकर सैंतीस ही मिनट हो रहा है, अभी पूरा अभी टाइम बचा हुआ है आज के दिन का। तो आप देख सकते हैं यहाँ से कोई ना कोई गेम चल रही है, इसलिए आप लोगों से हमेशा की तरफ इस बार भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप पैनिक ना होइए, प्लीज़ आप होल्ड करके रखिए, पेशेंस रखिए, कुछ न कुछ होगा, होगा तो कुछ न कुछ आगे देखा जाएगा, पता चलेगा। जो कुछ भी होगा उसको झेलने के लिए, उसको सफ़र करने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि भागने से और डर के मारे पैनिक होकर के सेल ऑफ कर देने से कुछ भी आपको मिलने वाला नहीं है। हाँ, अगर आप प्रॉफिट में हैं, अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है इसमें और फिर भी आप इसके अंदर बुलिश हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप प्रॉफिट में हैं और काफ़ी वरीड हैं तो आप बेच करके बाहर निकल सकते हैं, अपना प्रॉफिट बुक करिए और बाहर हो जाइए, सीधी सी बात है। आपका पैसा है, आप मालिक हैं अपने पैसे के। लेकिन लॉस में बुक करिए, ये मेरी तरफ से बिल्कुल भी एडवाइस नहीं होती है। होल्ड करके बने रहो, जहाँ पे भी हो बने रहो, हिलना नहीं वहाँ से, बिल्कुल वहाँ पे इंटैक्ट हो जाओ पोजीशन को लेकर के। जो कुछ होगा आगे देखा जाएगा, लॉस जितना होगा झेल लेंगे। अभी तक जितना इरोड इरोजन हुआ है कैपिटल का, थोड़ा और हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। लेकिन अभी लॉस खुद की तरफ से आप अपनी कैपिटल इरोड ना करो, जितना हो चुकी है हो जाने दो, बने रहो वहाँ पे, लॉस नहीं बुक करना है। कुछ होगा अच्छा तो होगा, डेफिनेटली होगा, क्योंकि यहाँ पे इस कंपनी के साथ बहुत सारी चीज़ें, बहुत लोग जुड़े हुए हैं, बहुत लोगों की लाइबिलिटीज़ हैं, तो डेफिनेटली डेफिनेटली कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही निकलने की संभावना मुझे तो नज़र आती है, बाकी काफ़ी लोगों को नहीं आती है नज़र। ठीक है, सो पेशेंसफुल रहिए, हारिए नहीं, हिम्मत रखिए और बने रहिए इसके अंदर। आप अपना लॉस कभी ना बुक करें, प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं अगर आप प्रॉफिट में हैं, ये आपकी मर्जी है।
So take care. This is all about this video. If you have to share your opinion or any sentiment regarding this, let me know in comment box. And uh, if you haven't subscribed Finance Market, please do so. And uh, to open Demat or trading account, follow the link given in description box. You can open your account in Upstox as you are seeing on the as you are seeing on the screen, right? आप UPSTOX में Account free of cost open करा सकते हैं। अभी ऑफर्स चल रहे हैं आपके लिए, काफ़ी सारी सुविधा है, काफ़ी सारी चीज़ें आपको अभी फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही हैं। आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके यहाँ पे। So take care guys, good bye.